Dear students, welcome to this lecture of class plus two from the unit polymer. और इस लेक्चर के अंदर हम कोपोलीमराइजेशन के बारे में डिस्कस करेंगे। इस वर्ड को हम दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, को और पॉलीमराइजेशन के अंदर। को का मतलब होता है डिफरेंट और पॉलीमराइजेशन Polymer बनने का एक प्रोसेस है। तो जब दो या दो से ज़्यादा अलग अलग तरह की मोनोमर यूनिट पॉलीमराइज होती हैं तो उससे बनता है कोपोलीमर। और कोपोलीमर बनने का जो प्रोसेस है उसे हम कोपोलीमराइजेशन बोलते हैं। जैसे हम एग्जांपल ले लेते हैं ब्यूना एस का। जो ब्यूना एस वर्ड है ये अपनी मोनोमर यूनिट के बारे में खुद बता रहा है। जो ब्यूना वर्ड है इसका मतलब होता है ब्यूटा वन थ्री डाई इन। और buta one three diene, buta buta का मतलब होता है जिसके अंदर चार कार्बन एटम हो, और वन थ्री डाई इन मतलब एक और तीन पोजीशन के ऊपर डबल बॉन्ड है। तो हम कह सकते हैं कि C H two double bond C H, C H double bond C H two, ये ब्यूटा वन थ्री डाई इन का फॉर्मूला है। और एस, एस से बनता है स्टायरीन। स्टायरीन का फॉर्मूला होता है बेंजीन रिंग के साथ ऊपर C H double bond C H two जुड़ा हुआ है। इसका कोपोलीमराइजेशन होता है सोडियम मेटल के साथ हीट करने पर। जो डबल बॉन्ड है वो सिंगल बॉन्ड के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा और सिंगल बॉन्ड है वो डबल बॉन्ड के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। तो हम इस तरह से कह सकते हैं कि C H two C H double bond C H C H two C H two C H और बेंजीन रिंग। इस तरह से लार्ज नंबर ऑफ यूनिट्स एक दूसरे के साथ जुड़ गई और ब्यूना एस की फॉर्मेशन हो गई, मतलब ब्यूटा डाई इन स्टायरीन कोपोलीमर की फॉर्मेशन हो गई। और इसे हम एस बी आर भी बोलते हैं। एस बी आर का मतलब होता है स्टायरीन ब्यूटाडाइन रबर। अब इसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ डिस्कस करने जा रहे हैं। ये क्वाइट टफ होता है, लो टेंसाइल स्ट्रेंथ होती है नेचुरल रबर से, हाई एब्रिएशन रेजिस्टेंस होता है। हाई एब्रिएशन रेजिस्टेंस का मतलब है कि जल्दी से घिसता नहीं है ये। और दूसरा हाई लोड बीयरिंग कैपेसिटी होती है। और इसी के ऊपर इसके यूजेस भी डिपेंड करते हैं कि इसका यूज किया जाता है for making the tyres of automobile. जो ऑटोमोबाइल हैं उनके अंदर हम काफ़ी लोड रखते हैं तो इसके अंदर हाई लोड बीयरिंग कैपेसिटी होती है। दूसरा यूज है in making the rubber sole, belt, house floor tiles बनाने में ब्यूना एस का यूज होता है। अब हम नेक्स्ट Polymer ले लेते हैं, ये है नेचुरल रबर।
जो नेचुरल रबर है इसे रबर ट्री से ऑब्टेन किया जाता है। रबर ट्री से किस तरह से ऑब्टेन करते हैं? रबर ट्री का जो ट्रंक होता है उसके अंदर एक कट कर देते हैं और उसके साथ एक वेसल को लटका देते हैं, तो उसमें से एक मिल्की लिक्विड निकलता है जिसे हम लेटेक्स बोलते हैं। जो लेटेक्स है इसके अंदर रबर की मोनोमर यूनिट होती है और रबर की जो मोनोमर यूनिट है इसे हम आइसोप्रीन बोलते हैं। आइसोप्रीन नेचुरल रबर की मोनोमर यूनिट है। इसका फॉर्मूला होता है जो ब्यूटा वन थ्री डाई इन है उसी से इसका फॉर्मूला बना है। जो सेकंड कार्बन एटम है उसके साथ सी एच थ्री जोड़ देते हैं तो आइसोप्रीन का फॉर्मूला बन जाता है इस तरह से C H two double bond C और इसके साथ सी एच थ्री जुड़ा हुआ है, फिर C H double bond C H two. हम इसका पॉलीमराइजेशन कराते हैं तो 11,000 से 20,000 आइसोप्रीन यूनिट एक दूसरे के साथ लिंक हो जाती हैं और जिससे बनता है पॉली आइसोप्रीन। उसी तरह से जो डबल बॉन्ड है वो सिंगल बॉन्ड के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा और सिंगल बॉन्ड चेंज हो जाएगा डबल बॉन्ड के अंदर। तो इस तरह से कह सकते हैं कि C H two C, C H three double bond C H, C H two, इस तरह से लार्ज नंबर ऑफ यूनिट्स एक दूसरे के साथ लिंक हो गई। जो नेचुरल रबर होता है ये सॉफ्ट और स्टिकी होता है और इसलिए इसकी प्रॉपर्टीज़ को चेंज करने के लिए वेल्केनाइजेशन किया जाता है। वेल्केनाइजेशन एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसके अंदर नेचुरल रबर को सल्फ़र के साथ हीट किया जाता है, जिसके कारण इसकी प्रॉपर्टी चेंज हो जाती है और जो हमें रबर ऑब्टेन होता है उसे हम वेल्केनाइज्ड रबर बोलते हैं। और हीटिंग की जाती है 373 से 415 केल्विन टेम्परेचर के ऊपर। इस तरह से ये एक चेन है, आइसो पॉली आइसोप्रीन की चेन है, तो दो चेन्स के बीच में इस तरह से सल्फर लिंकेज फॉर्म्ड हो गई और जिससे वेल्केनाइज्ड रबर की फॉर्मेशन हो गई। अगर हम इसको स्ट्रेच करते हैं तब इस तरह से स्ट्रक्चर बन जाती है और जब हम फोर्स को रिमूव करते हैं तो ये रिलैक्स पोजीशन के अंदर आ जाता है और तब इस तरह से इसकी स्ट्रक्चर फॉर्म्ड हो जाती है। अब हम कुछ इम्पोर्टेंट डिफरेंस डिस्कस कर लेते हैं नेचुरल रबर और वेल्केनाइज्ड रबर के अंदर। जो नेचुरल रबर है ये सॉफ्ट और स्टिकी होता है, तो वेल्केनाइज्ड रबर ठीक इसका अपोजिट हार्ड और नॉन स्टिकी होता है। नेचुरल रबर की लो टेंसाइल स्ट्रेंथ होती है। लो टेंसाइल स्ट्रेंथ का मतलब होता है कि इसको ज़्यादा खींचा नहीं जा सकता है, ज़्यादा खींचेंगे तो ये ब्रेक हो जाएगा। लेकिन जो वेल्केनाइज्ड रबर है इसकी हाई टेंसाइल स्ट्रेंथ होती है नेचुरल रबर की लो इलास्टिसिटी होती है और वेल्केनाइज्ड रबर की हाई इलास्टिसिटी होती है। नेचुरल रबर में low wear and tear resistance होता है, मतलब ये घिसता ज़्यादा है, और वेल्केनाइज्ड रबर में high wear and tear resistance होता है, मतलब जल्दी से घिसता नहीं है। जो नेचुरल रबर है इसका यूज किया जाता है नैरो रेंज ऑफ टेम्परेचर के ऊपर, मतलब 10 डिग्री सेल्सियस से 60 डिग्री सेल्सियस पर। लेकिन जो वेल्केनाइज्ड रबर है इसका यूज किया जाता है माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस से 100 डिग्री सेल्सियस के ऊपर। जो नेचुरल रबर है ये सोल्यूबल होता है सोलवेंट्स के अंदर, जैसे ईथर है, कार्बन टेट्राक्लोराइड है, पेट्रोल है। और जो वेल्केनाइज्ड रबर है वो इन सोलवेंट्स के अंदर इनसोल्यूबल होता है। ये हमने कुछ इम्पोर्टेंट डिफरेंस डिस्कस किए हैं नेचुरल रबर और वेल्केनाइज्ड रबर के अंदर। अब हम सिंथेटिक रबर के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। सिंथेटिक रबर को हम कह सकते हैं कि जो वेल्केनाइज्ड रबर लाइक Polymer होता है जिसके अंदर हाई स्ट्रेचिंग टेंडेंसी होती है, मतलब जो नेचुरल रबर से टू टाइम्स ज़्यादा स्ट्रेच हो सकता है और जो फोर्स रिमूव करने पर अपनी ओरिजिनल शेप में आ सकता है, उसे हम सिंथेटिक रबर बोलते हैं। कॉमन एग्जांपल हम यहाँ पर ले लेते हैं नियोप्रीन का। तो नियोप्रीन की मोनोमर यूनिट है क्लोरोप्रीन, और ये क्लोरोप्रीन यूनिट जो ब्यूटा वन थ्री डाइन है उसी से फॉर्म्ड हुई है। हमने क्या किया, जो सेकंड कार्बन एटम है इसके ऊपर क्लोरीन जोड़ दिया, तब यहाँ पर फॉर्मूला बन गया C H two double bond C C L C H double bond C H two, और इसका फ्री रेडिकल की प्रेजेंस में पॉलीमराइजेशन करवाया। तब यहाँ पर जो डबल बॉन्ड है वो सिंगल बॉन्ड के अंदर कन्वर्ट हो गया और सिंगल बॉन्ड डबल बॉन्ड के अंदर कन्वर्ट हो गया। और हम कह सकते हैं कि इस तरह से C H two C C L double bond C H C H two बन गया यहाँ पर, और large number of chloroprene unit मिलकर इस तरह से नियोप्रीन बनाती है। अब हम इसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ डिस्कस करने जा रहे हैं। ये नॉन इन्फ्लामेबल होता है, मतलब जल्दी से जलता नहीं है ये, और ये रेजिस्टेंस शो करता है कुछ ऑर्गेनिक सॉल्वेंट से, ऑयल से और गैसोलीन से। ये सुपीरियर होता है नेचुरल रबर से और इसका जल्दी से ऑक्सीडेशन नहीं होता है। अब हम इसके कुछ यूजेस डिस्कस कर लेते हैं। इसका यूज किया जाता है होसेस बनाने में, शू हील्स बनाने में, स्टॉपर्स बनाने में, गैस्केट्स बनाने में, और सेकंड यूज है कन्वेयर बेल्ट्स बनाने में, और इन कन्वेयर बेल्ट्स का यूज किया जाता है कोल माइंस के अंदर। कोल माइंस के अंदर क्यों यूज किया जाता है? क्योंकि ये ईजिली से कैचेज फायर नहीं होती हैं, जल्दी से जलती नहीं है। नेक्स्ट यूज है कि इसका यूज कंटेनर्स बनाने में किया जाता है, और इन कंटेनर्स के अंदर पेट्रोल, ऑयल और कुछ अदर सोलवेंट्स स्टोर किए जाते हैं। ये था हमारा एक सिंथेटिक रबर जिसे हम नियोप्रीन बोलते हैं। Thank you.